Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो फ्रेंड्स उन लोगों के लिए है, उन पेरेंट्स के लिए है, उन अटेंडेंट्स और रिलेटिव्स के लिए है जिनके बच्चों को AUTISM है, स्पीच डिले है या फिर ADHD है, हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर है, और वो लोग बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, एफ़र्ट्स कर रहे हैं, लेकिन उनको उतने एफिशिएंट, उतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं। मतलब जितने रिज़ल्ट्स की वो लोग आशा कर रहे हैं कि हमें इतने रिज़ल्ट्स मिलने चाहिए, इतने इम्प्रूवमेंट्स आने चाहिए, उनको उतने रिज़ल्ट्स नहीं मिल पा रहे हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स पहले जो मैं आप लोगों को एक बात बताती हूँ, जो there are a thumb rule, ठीक है, थंब रूल है, रिज़ल्ट्स पाने के लिए भी थंब रूल होता है। अब देखिए फ्रेंड्स क्या होता है कि सपोज़ हमारा एग्ज़ाम है, ठीक है, तो दो स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, एक स्टूडेंट ने बहुत ही, दोनों स्टूडेंट्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, टेन टेन घंटे, टेन टेन आवर्स पढ़ रहे हैं, ट्वेल्व ट्वेल्व आवर्स पढ़ रहे हैं, ठीक है, लेकिन कुछ टेन ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं या कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो पहला स्टूडेंट ए है जो ट्वेल्व आवर्स पढ़ रहा है, दूसरा स्टूडेंट बी है वो भी ट्वेल्व आवर्स पढ़ रहा है, लेकिन पहला स्टूडेंट जो ए है वो एग्ज़ाम से एक दिन पहले there are twenty chapters, तो वो उन ट्वेंटी चैप्टर्स में से full chapters A to Z की डिटेल्स याद कर रहा है, मतलब कि एक चैप्टर में से एक भी पॉइंट मिस ना हो जाए। तो उसने इस तरीके से स्टडी की और जब उसका अगले दिन एग्ज़ाम था तो पूरी डिटेल स्टडी करते करते ट्वेंटी में से उसके फिफ्टीन चैप्टर्स कंप्लीट हुए। और जो दूसरा चिल्ड्रन बी है उसने क्या किया कि उसने ट्वेंटी चैप्टर्स में से सारे ऐसे क्वेश्चंस लिए टेन ईयर क्वेश्चंस पेपर में से, और टीचर्स के बताए गए ऐसे ऐसे क्वेश्चंस उसने याद किए जो उसको लग रहा था कि इनके eighty to ninety percent chances हैं आने के। तो इस तरीके से उसने उन ट्वेंटी चैप्टर्स को पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया। तो किसको गोल अच्छा मिला, किसके फुल मार्क्स आए? ए ये सोच रहा था क्योंकि मैंने पूरा डिटेल में पढ़ा है, लेकिन उसके केवल फिफ्टीन चैप्टर्स ही कंप्लीट हुए थे, इसलिए उसके कितने मार्क्स आए? उसके hundred out of sixty marks आए, ठीक है। और जो सेकंड चाइल्ड है बी, जिसने सारा पूरा डिटेल नहीं पढ़ी थी, लेकिन उसने वो सारी चीज़ें कवर कर ली थी जिसकी ज़रूरत थी एग्जाम्स में, और वही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आने की वजह से उसके हंड्रेड में से नाइन्टी मार्क्स आए, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल मैं इसलिए दे रही हूँ फ्रेंड्स कि मेहनत आपको करनी है, लेकिन वो सोच समझ के करनी है, ठीक है। कई बार बहुत सारे लोगों के, मतलब बहुत सारे पेशेंट्स को मैं देख भी रही हूँ, बहुत सारे पेरेंट्स को भी देख रही हूँ कि उनके बच्चे, मतलब उन्होंने बहुत स्टार्टिंग से थेरेपीज शुरू कर रही हैं, ऑक्यूपेशनल थेरेपी, फिजियोथेरेपी और behavioural therapy, A B A therapy, speech therapy बहुत ज़्यादा करा रहे हैं। कुछ लोगों के बच्चे पाँच साल, आठ साल, दस साल के भी हो गए हैं, लेकिन उनकी स्पीच डेवलप नहीं हुई है। और कुछ लोग अभी भी बहुत सारे इश्यूज़ में, जैसे आई कांटेक्ट हो गया, अंडरस्टैंडिंग हो गया, टॉयलेट ट्रेनिंग हो गया या स्टिमिंग बिहेवियर्स हो गए, इसमें अभी तक लैक कर रहे हैं।
ठीक है। और आप लोग भी गलत नहीं है क्योंकि आपने अपनी सारी चीज़ों में आप लोग मेहनत कर रहे हैं, लेकिन फ्रेंड्स रिकवरी कैसे आती है? गोल ओरिएंटेड रिकवरी आती है, ठीक है। रिकवरी केवल तब आती है हंड्रेड परसेंट और अडेप्टेबिलिटी, यानी अगर आप एक ही चीज़ करते ही जाएंगे करते ही जाएंगे तो एक बार एक पॉइंट ऐसा आएगा जहाँ पर बॉडी अडेप्ट कर लेगी और रिकवरी अगर फिफ्टी परसेंट आ गई तो फिफ्टी परसेंट से वो आगे नहीं बढ़ेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले अगर जो रूल है हमारा थंब रूल, अगर आपको AUTISM ADHD speech delay में हंड्रेड परसेंट रिकवरी चाहिए या फिर आपको चाहिए कि रिकवरी आते रहे, स्टॉप ना हो जाए और बच्चे की उम्र ना बीत जाए, तो प्लीज़ अपना जो आप काम करें उसको टारगेट करें गोल ओरिएंटेड, ठीक है। गोल ओरिएंटेड रखें, आंख बंद करके प्लीज़ आप कुछ भी मत करिए, ठीक है। बहुत सारे बच्चे हैं जिनको सेंसरी इश्यूज़ बिल्कुल भी नहीं है, उनके क्लासिक AUTISM वाले सिम्टम्स नहीं है, तब भी उनकी सेंसरी थेरेपी सेंसरी थेरेपीज चली जा रही हैं, ठीक है। बहुत सारे जैसे आप लोग कहते हैं कि AUTISM में बियर वॉकिंग कराइए, ये कराइए, उसको उल्टा लटका दीजिए, ये करिए। देखिए फ्रेंड्स, हर चीज़ का आप पीछे से ना एक फिजियोलॉजी क्यों करनी है, क्यों करनी है, क्या हमारे बच्चे को इस चीज़ की ज़रूरत है, प्लीज़। तो जो भी आपका प्रोग्राम हो, जो भी आपके बच्चे को रिक्वायरमेंट हो, आप अपनी थेरेपी सेशन को उस तरीके से मॉड्यूलेट करिए, वैसे आप अपने बच्चे को कराइए। अगर बच्चा आपका सपोज़ करिए हाइपर एक्टिव है, ठीक है, उसको ADHD है, वो क्लास में बैठता नहीं है, ठीक है, तो क्लास में बैठने के लिए, अटेंशन करने के लिए, कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो है हमारा प्रिटेंड एंड प्ले। थिंकिंग बढ़ने से वोकेबलरी बढ़ती है, थिंकिंग बढ़ने से हमारी कमांड फॉलोइंग अच्छी होती है, हमारी थिंकिंग हमारी डेवलप होने से हमारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है। अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने के लिए बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं। बच्चे के साथ डॉक्टर सेट खेलिए, किचन सेट खेलिए, फायर अलार्म वाला खेलिए, पुलिस चोर खेलिए, ये सारी चीज़ें होती हैं प्रिटेंड एंड प्ले। जब आपका बच्चा खुद से ये चीज़ें खेलने लगा कि पापा मेरे साथ ये खेलो, समझ लो उसकी अंडरस्टैंडिंग, थिंकिंग सब कुछ आ गया, किसी चीज़ की आपको ज़रूरत नहीं है। प्लीज़ गोल लेके चलिए। अगर बच्चा हाइपर एक्टिव है, ADHD है, ज़बरदस्ती उसका हाथ पकड़ा के एक दिन, दो दिन, तीन दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, अगर आप उसको डेली सुबह शाम तीन पेजेस राइटिंग पकड़ के भी करवा लेंगे, मूडी है नहीं, एक पेज कराइए, आधा पेज कराइए, टू अल्फ़ाबेट्स कराइए, अगर आपने उसकी राइटिंग कराना शुरू कर दिया, उसकी अपने आप सिटिंग टॉलरेंस आ जाएगी, वो बैठना शुरू कर देगा। बच्चे की थिंकिंग नहीं आ रही, वो क्वेश्चंस नहीं पूछ रहा, ये क्या है, वो क्या है, आखिर क्यों, थिंकिंग अपने आप से नहीं कर रहे। बहुत सारे मैक्सिमम जो पेरेंट्स हैं आजकल यही आ रहे हैं कि उसकी स्पीच आ गई, वो थिंकिंग नहीं आ रही है। थिंकिंग स्पीच थेरेपी से कभी भी नहीं आएगी।
ठीक है? स्पीच थेरेपी से थिंकिंग नहीं आएगी, अपने आप क्वेश्चंस पूछने वाला वो नहीं बनेगा, अंडरस्टैंडिंग उसकी तब तक नहीं आएगी जब तक उसका स्टोरी टेलिंग या फिर स्टोरी सुनने में इंटरेस्ट डेवलप नहीं हुआ। पाँच स्टोरी आप सुनाइए, एक स्टोरी सुनाइए, दो स्टोरी सुनाइए, जिस दिन उसने स्टोरी सुनना शुरू कर दिया अपने आप उसके माइंड में क्वेश्चंस चलने लग जाएँगे कि इसके बाद क्या हुआ। पिक्चर्स दिखा दिखा के स्टोरी सुनाइए, अपने आप उसकी अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी, अपने आप उसकी थिंकिंग आ जाएगी और उसकी expressive language disorder, expressive speech आ जाएगी। तो प्लीज़ आँख बंद करके थेरेपीज़ नहीं लेनी है, अपने बच्चे के अकॉर्डिंग, हर बच्चा यूनिक है, पर्टिकुलर थेरेपी लेनी है, रिकवरी तभी आएगी। ठीक है, सिर्फ ये नहीं देखना इसकी ओटी चल रही है तो मैं भी करा लूँ, इसका स्पीच चल रहा है तो मैं भी करा लूँ, पहले अपना डायग्नोसिस करिए। स्पीच अगर नहीं आ रही है, ज़रूरी नहीं वो स्पीच आपकी स्पीच थेरेपी से आएगी। कई बार ABA therapy, behavioural therapy या फिर एक्यूप्रेशर पॉइंट से उन बच्चों की स्पीच आ जाती है जो इतने इतने साल स्पीच थेरेपी में लगे हुए हैं। कंसंट्रेशन अगर बच्चे में नहीं है, फोकस अगर बच्चे में नहीं है तो उस बच्चे की स्पीच नहीं आएगी। प्लीज़ बैकग्राउंड में जो कॉज है जिसकी वजह से स्पीच नहीं आ रही आप उसको देखिए। अगर बहुत लेट हो जाएगा तो 25% नॉन वर्बल बच्चे भी रह जाते हैं, इसलिए इसलिए समय होते होते प्लीज़ अपने बच्चों को उतना बड़ा ना होने दें। समय होते होते जो अर्ली इंटरवेंशन प्लान है उसको गोल ओरिएंटेड बनाइए। बच्चा काम हो गया, उसका हाइपर एक्टिविटी बिहेवियर रिड्यूस होते ही कंसंट्रेशन, बहुत सारे ऐसे बच्चे मैंने देखे हैं जिसका सिर्फ हमने एक्यूप्रेशर पॉइंट्स पे काम किया है, हमने उसका स्टोरी टेलिंग करी है, हमने उसको स्टोरी सुनाना शुरू किया, उससे बातें करना शुरू किया, उससे हमने कि राइटिंग शुरू कराई है, उससे स्टो, उसे स्टोरी पूरे दिन सुनाई, उसने हमें वापस दो दिन बाद उसने स्टोरी सुनाना सीख लिया, इससे उसकी वोकेबलरी बढ़ गई, ठीक है, उसकी रीजनिंग बढ़ गई। हाइपर एक्टिविटी कम होते ही, कंसंट्रेशन बढ़ते ही उसको स्पीच आ गई। अगर कॉज है स्पीच का हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर, ADHD या AUTISM, तो खाली स्पीच थेरेपी से स्पीच नहीं आएगी, ठीक है। दूसरा रीज़न है एक्लेक्टिक अप्रोच का मतलब है कि इतनी सारी अप्रोचेज़ आपको करिए, ठीक है, सारी अप्रोचेज़ आप जितना करेंगे उससे आप लोगों को उतने बेनिफिट्स मिलेंगे, एक ही चीज़ नहीं, बॉडी अडेप्ट कर लेती है। अगर एक चीज़ से इम्प्रूवमेंट नहीं आ रही तो दूसरी चीज़ ट्राई करिए, ठीक है। और एक और चीज़, बच्चे को इतना मत कराइए कि वो थक जाए। AUTISM और ADHD हमेशा आपस में इंटरलिंक्ड होते हैं, ठीक है, always they are interlinked to each other.
अगर आपने बहुत ज़्यादा करा लिया तो ऐसा ना हो कि AUTISM में अगर आपने बहुत ज़्यादा थेरेपीज़ करा ली, एक थेरेपी ली, किसी दूसरे से दूसरी थेरेपी ली, तीसरी थेरेपी ली, नहीं, हमें बच्चे को जल्दी ठीक करना है, A B A, speech, O T, अगर आपने सब कुछ कराना शुरू कर दिया फ्रेंड्स, तो उससे क्या होगा, जिस हाइपर एक्टिविटी को रिड्यूस करने के लिए हम ओटी करा रहे थे वही हाइपर एक्टिविटी बच्चे में दोबारा बढ़ जाएगी। 80% रिकवरी अगर उसमें आई है वो वापस 40% पे चला जाएगा। बिना गोल के प्लीज़ बच्चे पे आप काम मत करिए। गोल देखिए कौन-कौन सी चीज़ों में उसका अगर गुस्सा बढ़ रहा है तो प्लीज़ समझ जाइए कि आप कुछ एक्स्ट्रा करा रहे हैं। एंगर बढ़ रहा है तो समझ जाइए उसको, बच्चे को आप ज़्यादा थका रहे हैं, उसके ब्रेन को थका रहे हैं, ठीक है। एक्यूप्रेशर पॉइंट्स का क्या रोल है? एक्यूप्रेशर पॉइंट्स हमारे मेरिडियंस पे काम करता है, ठीक है। मेरिडियंस पे काम करने का क्या मतलब है? AUTISM में ADHD का जो लिंक है, जो एसोसिएशन है, हम साइड बाय साइड उसके इमोशनल इमोशंस पे काम करते हैं, उस पॉइंट्स को दबा के क्या करते हैं, उसके इमोशंस पे काम करते हैं और फिजिकल परफॉर्मेंस में काम करते हैं। इमोशंस पे काम करने से क्या होता है कि उसको हाइपर एक्टिविटी, गुस्सा जल्दी नहीं आता, एंग्जाइटी नहीं आती। ये जो हम ट्रीटमेंट दे रहे हैं उसकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है, रिकवरी जल्दी आती है, ठीक है। प्रेशर पॉइंट से क्या होता है, उसका माइंड को हम डायरेक्ट स्टिमुलेट करते हैं। स्टिमुलेट करने से क्या होता है, उसकी स्ट्रेस घट जाता है, एंग्जाइटी घट जाती है, इरिटेबिलिटी घट जाती है। ये सब घटते ही कंसंट्रेशन और फोकस जल्दी आ जाता है और इसकी वजह से उसकी स्पीच आ जाती है। So this is an eclectic approach. Goal oriented target बनाइए, कौन सी थेरेपी की ज़रूरत है वो कराइए। मैक्सिमम टाइम आप अपने बच्चे को दीजिए, उसके साथ story telling, pretend and play, outdoor games, ये सारी चीज़ें कराइए। उसको ज़्यादा थकाइए मत, उसको थेरेपी से अच्छा लगना चाहिए। एंगर या फ्रस्ट्रेशन या उसकी हाइपर एक्टिविटी अगर बढ़ गई तो बच्चा जो आगे जा रहा है वो आगे जाने की बचे बजाय पीछे चला जाएगा, ठीक है। एक्सेस नहीं करना है, ठीक रोल आपको प्ले करना है, किसी भी चीज़ का एक्सेस नहीं करना कि बहुत ज़्यादा करा रहे हैं, ठीक है। बच्चे का प्यारा सा माइंड है, उसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करना है। एक्यूप्रेशर पॉइंट्स क्यों दबाते हैं, ताकि सेंट्रल नर्वस सिस्टम स्टिमुलेट हो जाए और बूस्ट हो जाए। बूस्ट हो जाएगा तो अपने आप रिकवरी आएगी, पॉजिटिव हार्मोन सिक्रीट होंगे, एंग्जाइटी इरिटेबिलिटी कम हो जाएगी, ADHD ख़त्म होते ही कंसंट्रेशन बढ़ते बढ़ते अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी, अंडरस्टैंडिंग आने के बाद आएगी स्पीच।
ठीक है, सो एक ही लाइन में चलते रहिए। रिकवरी आ गई तो प्लीज़ उसके, कुछ बच्चों की रिकवरी जल्दी जल्दी आ रही है तो उनको ये लग रहा है कि हंड्रेड परसेंट जल्दी आ जाए। एक लाइन होती है रिकवरी की, उसमें आप बहुत जल्दी करेंगे तब रिकवरी पीछे चली जाएगी, बहुत धीरे धीरे करेंगे तब भी रिकवरी पीछे चली जाएगी। Slow and steady wins the race. ठीक है, स्लो रहना है, स्टेडी रहना है, बढ़ते रहना है और किस डायरेक्शन में बढ़ना है, गोल की डायरेक्शन में बढ़ना है। जिस चीज़ में आपके बच्चे को दिक्कत है प्लीज़ उसी चीज़ पे फोकस करिए, गोल ओरिएंटेड। सारी चीज़ें नहीं कि ओटी में ये भी करा रहे, ये भी करा रहे, ये भी करा रहे। कुछ चीज़ें तो ऐसी होती हैं कि कई बार बच्चे को ज़रूरत नहीं होती और ज़बरदस्ती हम कराते हैं और उसमें बच्चा रोता है। ठीक है, जैसे स्विंग से अगर बच्चे को डर लग रहा है तो स्विंग्स बहुत कराइए, ऊपर चलाइए, बियर क्लाइंबिंग कराइए, सब कराइए। अगर बच्चा नहीं डर रहा, ऑलरेडी वो सोशल है, झूले झूलना उसको पसंद सब कुछ कराना है तो तब उसको कराने का कोई मतलब नहीं है। हर चीज़ को देख के कराइए। ठीक है, इस वीडियो से, ये वीडियो मैं इसलिए शेयर कर रही हूँ ताकि आप लोग गोल ओरिएंटेड वर्क करके रिकवरी को जल्दी लाएं। Eclectic approach, acupressure therapy, colour therapy, Sujok therapy, occupational therapy, vagal nerve stimulation, joint position therapy, ये सारी थेरेपीज कंबाइन करके ए बी ए थेरेपी हम हंड्रेड परसेंट रिकवरी अपने बच्चे में लाएंगे और autism ADHD free world बनाएंगे। Hope you like my video, spread my message. Stay safe, stay healthy.